इस वीडियो के अंदर गाइस यहाँ पे हम लोग रिव्यू करने वाले हैं फ्लिपकार्ट के एक्सिस क्रेडिट कार्ड का, जिसके अंदर मैंने फाइनेंशियल ईयर तेईस और चौबीस के अंदर पचास हज़ार रुपये से भी ज़्यादा का कैशबैक अर्न किया है। आप मेरा स्टेटमेंट देख सकते हैं, मंथली बेसिस पे चौदह सौ, पंद्रह सौ, दो दो हज़ार रुपये तक के मैंने कैशबैक यहाँ पे अर्न किए। तो भाई ये कैशबैक यहाँ पे कैसे मिले हैं और स्टिल अगर आप यहाँ पे 2024 के अंदर क्या इस कार्ड को कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे इसके अंदर चेंजेस आ चुके हैं कैशबैक के अंदर, तो क्या इसके प्रो है, क्या इसके कॉन्स है, क्या क्या हिडन चार्जेस है इसके, क्या ये स्टिल बेटर है 2024 के अंदर, तो ये सब कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर। वीडियो को गाइस शुरू करने से बताना चाहूँगा, अगर आप इस कार्ड को अप्लाई करना चाहते हैं एक्सक्लूसिव रिवॉर्ड्स के साथ में, तो link in the description box जहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं और आपको कुछ एक्सक्लूसिव रिवॉर्ड्स भी देखने को मिल जाएंगे। पहले भाई बात करते हैं फीस के बारे में कि भाई कितनी इसकी ज्वाइनिंग फीस है, कितनी एनुअल फीस है। तो देखिए स्टार्टिंग में तो इस कार्ड की कोई भी ज्वाइनिंग फीस नहीं थी, लेकिन अभी राइट now जो है फाइव हंड्रेड रुपीज़ की यहाँ पे ज्वाइनिंग फीस यहाँ पे लगा दी है। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपके रिकवर हो जाते हैं, क्योंकि कार्ड को यहाँ पे अप्लाई करने के बाद में जैसे कार्ड आपके पास में आता है, आप एक्टिवेट करोगे कार्ड को तो आपको फ्लिपकार्ट की तरफ से फाइव हंड्रेड रुपीज़ का गिफ्ट वाउचर मिल जाता है। यानी फ्लिपकार्ट की साइट के ऊपर आप कोई सा भी सामान जो है पाँच सौ रुपये तक आराम से यहाँ पे खरीद सकते हो। इवन अगर ज़्यादा का भी पेमेंट हुआ तो अपने गिफ्ट वाउचर से पेमेंट कर सकते हो। तो ये पाँच सौ रुपये भाई आपके रिकवर हो जाते हैं। एनुअल फीस की बात करूँ तो वो लगता है आपका सेकेंड ईयर से, और वो पाँच सौ रुपये हर साल लगेगा। लेकिन अगर आप साढ़े तीन लाख रुपए या उससे ज़्यादा खर्च करते हो पूरे साल भर में, तो वो भी आपका वेव ऑफ हो जाता है। तो मैं अगर मंथली बताऊं तो तीस हज़ार रुपये के समथिंग आपको खर्च करने पड़ेंगे अगर आप इसको एक life time free credit card बनवाना चाहते हो तो। इसके अलावा भाई welcome benefits की बात करूँ तो यहाँ पे आपको स्विगी का एक छोटा सा डिस्काउंट वाउचर देखने को मिल जाता है सौ रुपये का। सबसे अच्छी बात ये इस कार्ड की भाई, इसके अंदर आपको फ्री लाउंज एक्सेस देखने को मिल जाता है। जी हाँ, मतलब भाई अब तो क्रेडिट कार्ड कंपनी जो है लाउंज एक्सेस को निकाल रही है, और इस कार्ड के अंदर भाई आपको डोमेस्टिक एयरपोर्ट के जो है क्वार्टरली बेसिस पे एक लाउंज एक्सेस देखने को मिल जाता है। और भाई मैंने भी अपनी लाइफ के अंदर फर्स्ट टाइम जब लाउंज के अंदर मैंने एंट्री मारी थी वो इसी क्रेडिट कार्ड के थ्रू मारी थी। अब भाई बात करते हैं कि भाई ये रिवॉर्ड्स कितने देता है, तो देखिए सिंपल सी बात है, फ्लिपकार्ट से रिलेटेड ये डेडिकेट क्रेडिट कार्ड है, तो फ्लिपकार्ट की वेबसाइट पे आप कोई भी परचेजिंग करेंगे सीधा उसके ऊपर पाँच परसेंट का आपको अनलिमिटेड कैशबैक मिल जाता है। यानी कोई कैपिंग लिमिट नहीं है, दस लाख पंद्रह लाख जितनी मर्जी आपकी शॉपिंग करनी करो फ्लिपकार्ट की साइट पे, सीधा पाँच परसेंट का आपको कैशबैक देखने को मिल जाता है। बस यहाँ पे कुछ एक्सक्लूड कर रखा है, जैसे फ्लिपकार्ट का जो स्मार्ट स्टोर है वहाँ पे जो बिल और रिचार्ज का सेक्शन है, तो अगर आप बिल और रिचार्जेस वगैरह कराते हो तो वहाँ पे पाँच परसेंट की जगह डेढ़ परसेंट है। साथ में अगर आप फ्लाइट भी बुक कराते हो या ट्रे सॉरी होटल्स वगैरह बुक कराते हो फ्लिपकार्ट की वेबसाइट के थ्रू ही, ऐप के थ्रू ही, तो वहां पे भी जो है आपको केवल डेढ़ परसेंट का ही कैशबैक देखने को मिलेगा। साथ में भाई पहले फ्लिपकार्ट के साथ में मिंत्रा के ऊपर भी पाँच परसेंट देखने को मिल जाता था, लेकिन यहाँ पे बारह अगस्त दो हज़ार तेईस से जो है आपको केवल डेढ़ परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा भाई इसके बहुत सारे पार्टनर्स हैं जहाँ पे अगर आप कोई भी परचेजिंग करते हो तो चार परसेंट का कैशबैक देखने को मिलता है। जैसे स्विगी हो गया, उबर हो गया, पीवीआर हो गया, क्योर फिट हो गया, क्लियर टेप हो गया, Tata Sky, Tata one M G हो गया। तो देखिए दवाइयों के लिए टाटा वन एम जी हो गया, टीवीज़ के लिए टाटा स्काई हो गया, फूड के लिए अपना स्विगी हो गया, उबर हो गया, घूमने जाना है क्लियर ट्रिप हो गया। और भाई इस क्रेडिट कार्ड की अच्छी बात बताई क्या है, स्टेटमेंट के अंदर ना आपको बाकायदा दिखाई भी देता है। जैसे आप देख सकते हो क्लियर ट्रिप के ऊपर मैंने तीस हज़ार रुपये की फ्लाइट बुक की थी, उसके ऊपर भाई सीधा सीधा चार परसेंट का कैशबैक मेरे को अपने स्टेटमेंट के अंदर दिख रहा है। यानी हर एक ट्रांजेक्शन का अलग से आपको कैशबैक दिखाई देगा कि फ्लिपकार्ट पे आपने इतनी परचेजिंग की है इतना कैशबैक मिलेगा, आपने क्लियर ट्रिप पे इतनी परचेजिंग की है उसका इतना कैशबैक मिलेगा। तो मतलब एक एक ट्रांजेक्शन का आपको जो है ब्रीफ यहाँ पे मिलता है। इसके बाद में गाइस अगर आप कहीं पे भी किसी भी जगह स्पेंडिंग करते, यानी जितने भी आपके अदर रिटेल ट्रांजेक्शन होते, चाहे आप ऑनलाइन कहीं पे जो है अपने कार्ड को यूज़ करो या फिर स्वाइप वगैरह कराओ, सभी जगह आपको डेढ़ परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिल जाता है। ध्यान रखिएगा अमेजोन जो पे वाला आईसीआईसीआई वाला कार्ड है वहाँ पे स्टिल एक परसेंट का कैशबैक है अदर ट्रांजेक्शन पे, लेकिन भाई ये कार्ड अभी भी जो है डेढ़ परसेंट का कैशबैक आपको ऑफर कर रहा है। साथ में पेट्रोल अगर आप भरवाते हो तो फ्यूल सरचार्ज लगता है आपका, तो एक परसेंट के समथिंग यानी पाँच सौ रुपये पर मंथ की कैपिंग लिमिट यहाँ पे लगा रखी है। साथ में भाई अगर आप रेस्टोरेंट के अंदर जाते हो तो इजी डिनर के ऊपर जितने रेस्टोरेंट वगैरह लिस्टेड होते हैं, तो अगर आप उनके नॉन प्राइम मेंबर हो तो आपको पंद्रह परसेंट का discount up to five hundred rupees देखने को मिल जाता है। और प्राइम मेंबर में भी सेम कहानी है, पाँच सौ रुपये तक का डिस्काउंट आपको देखने को मिल जाएगा। अब गाइस यहाँ पे इस कार्ड ने जो है कई सारी कैटेगरी को जो है एक्सक्लूड भी कर रखा है, जहाँ पे आपको रिवॉर्ड्स वगैरह नहीं मिलेंगे। इवन ये कार्ड नहीं, बहुत सारे जितने भी आजकल मार्केट में क्रेडिट कार्ड चल रहे हैं सभी ने मोस्टली इन सभी कैटेगरी को एक्सक्लूड कर रखा है, क्योंकि लोग क्या करते थे, खुद को ही रेंट का पेमेंट कर रहे हैं और कैशबैक अर्न करने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखिए इसके अंदर भाई आपके ये ट्रांजेक्शन कोई भी जो है इसके ऊपर कैशबैक नहीं मिलेगा। जैसे अगर आप पेट्रोल भराते हो उसके ऊपर कैशबैक नहीं है, सरचार्ज केवल वन परसेंट का वेवर है। अगर आप गिफ्ट कार्ड परचेज करते हो फ्लिपकार्ट मिंत्रा के प्लेटफॉर्म पे कोई कैशबैक नहीं है। अगर आप अपने फ्लिपकार्ट के ट्रांजेक्शन को भी ईएमआई के अंदर कन्वर्ट कर लेते हो, यानी अगर कोई प्रोडक्ट अगर आपको बाय करना है फ्लिपकार्ट की साइट के ऊपर, तो भाई उसको अगर आपने करने के बाद में ईएमआई के अंदर कन्वर्ट कर लिया है, ईएमआई ट्रांजेक्शन किया, तो उसके ऊपर भी आपको नहीं मिलेगा। साथ में अगर आप यहाँ पे परचेज को जो है कन्वर्ट करते हो ईएमआई के ऊपर, मान लीजिए आपने कोई अदर जगह से कोई परचेज की, उसको फिर आप वापस यहाँ पे जो है ईएमआई के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हो, तो उस केस में भी आपको कैशबैक यहाँ पे नहीं मिलेगा। साथ में वॉलेट के लोडिंग ट्रांजेक्शन हो गए, परचेस ऑफ गोल्ड आइटम हो गया, कैश एडवांसेस यानी एटीएम विड्रॉल्स हो गए आपके, साथ में आउटस्टैंडिंग बैलेंस का कोई पेमेंट करना हो गया, गवर्नमेंट की साइड के ऊपर कोई पेमेंट्स वगैरह हो गई, या कोई भी क्रेडिट कार्ड की फीस हो गई, कार्ड के चार्जेस का पेमेंट करना हो गया, तो इसके ऊपर कोई कैशबैक नहीं है। अब भाई बात करते हैं कि यहाँ पे कैशबैक आपको चेक कैसे करना है। तो होता है क्या है कि जब भी आप यहाँ पे परचेजिंग वगैरह करते हैं तो आपका क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट जब जनरेट होता है तो यहाँ पे इस टाइप से आपको जो है हर ट्रांजेक्शन के आगे जो है कैशबैक अर्न दिखाई देता है। तो भाई जिस मंथ में भी आपका जितना भी कैशबैक होगा ना वो नेक्स्ट स्टेटमेंट के अंदर यहाँ पे जो जाके क्रेडिट होगा। इसका मतलब है मान लो अभी राइट now जैसे आप देख सकते हो ये मेरा स्टेटमेंट है जिसके अंदर चौदह सौ दस रुपए का मेरा कैशबैक क्रेडिट हुआ है, लेकिन ये कैशबैक हुआ है सितंबर 2023 का, और ये स्टेटमेंट जो आप देख रहे हो ये मेरा अक्टूबर मंथ का है, यानी सितंबर का जो कैशबैक है वो आपके अक्टूबर वाले स्टेटमेंट के अंदर जाकर जो है क्रेडिट होता है।
इससे फायदा ये मिलता है कि आपका जो बिल जनरेट होगा उतना अमाउंट भाई आपको कम पे करना है, यानी भाई कोई भी रिवॉर्ड्स पॉइंट का चक्कर नहीं है, सीधा आपके क्रेडिट कार्ड के स्टेटमेंट के अंदर क्रेडिट होता है। तो ये भाई काफी अच्छी चीज है। अब गाइस बात करते हैं भाई इसके लिए एलिजिबल कौन है, तो देखिए सैलरी पर्सन की बात करो तो मिनिमम पंद्रह हजार रुपए की सैलरी चाहिए। सेल्फ एम्प्लॉयड की बात करो, बिजनेस जो चलाते हैं, फ्रीलांसर हो गए, तीस हजार रुपए पर मंथ की एटलीस्ट आपकी इनकम होनी चाहिए। अब भाई अप्लाई करने के लिए मैं आपको डेडिकेट लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देने वाला हूं, जहां से एक्सक्लूसिव रिवॉर्ड्स भी आपको देखने को यहां पे मिल जाएगा। अब गाइस बात करते हैं ओवरऑल क्या ये 2024 के अंदर इस कार्ड को आपको अप्लाई करना चाहिए, तो मेरा आंसर तो यही होगा कि डेफिनेटली आप इस कार्ड को कंसिडर कर सकते हैं। पहली चीज तो ये कि लाउंज का एक्सेस देखने को मिल जाता है, जो कि प्रीमियम कार्ड्स में आपको देखने को मिलता है। साथ में अगर आप ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस भी देखोगे तो इजीली आपकी भाई रिकवर हो जाती है। ज्वाइनिंग फीस तो हैंड टू हैंड रिकवर हो जाती है, एनुअल फीस भी अगर आप अच्छा खासा खर्चा करते हो रिकवर हो जाता है, और अगर नहीं भी करते तो जो कैशबैक भाई आप अर्न कर रहे हो ना हर महीने, तो उसके अंदर आपका आराम से रिकवर हो जाता है। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है तो कमेंट बॉक्स के अंदर यहाँ पे जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.